नमस्कार दोस्तों, ASHISH THE EDUCATION FOUNDATION में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त रामबाबू बुरी। इसी तरह के और वीडियो प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और साथ में अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए। तो आज हम आपके लिए लाए हैं साप्ताहिक CURRENT AFFAIRS के अंतर्गत 8 फरवरी से 14 फरवरी 2020 तक का CURRENT AFFAIRS, जो कि आपके आने वाले वनडे एग्जाम्स के लिए बहुत ही लाभकारी साबित होंगे। तो आइए हम शुरुआत करते हैं विभिन्न परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण खबरों पर। तो सबसे पहले खबर है उड़ान। नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने 8 फरवरी 2020 को भारत सरकार की क्षेत्रीय संपर्क योजना उड़े देश का आम नागरिक के तहत देहरादून के सहस्त्रधारा हेलीपैड से गोचर और चिन्यालीसोड़ तक पहली बार हेलीकॉप्टर सेवाओं का प्रचालन किया। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री श्री त्रिवेंद्र सिंह रावत और नागरिक उड्डयन मंत्रालय में सचिव श्री प्रदीप सिंह खारोला ने इस सेवा को झंडी दिखाई। सहस्त्रधारा गोचर चिन्यालीसोड़ मार्ग के शुरू होने के साथ नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने उड़ान के तहत 260 मार्गों का प्रचालन कर दिया है। इसके अलावा उड़ान के तहत पवन हंस लिमिटेड पीएचएल भी जोली ग्रांट एयरपोर्ट देहरादून से नई टिहरी, श्रीनगर, चमोली उत्तराखंड और गोचर में भी प्रचालन शुरू करने जा रही है। E governance Bharat at the rate seventy five के लिए महत्वपूर्ण है। केंद्रीय पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास स्वतंत्र प्रभार प्रधानमंत्री कार्यालय कार्मिक लोक शिकायत पेंशन परमाणु ऊर्जा एवं अंतरिक्ष मंत्रालय में राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने मुंबई में कहा कि Bharat at the rate seventy five या दूसरे शब्दों में भारत 2022 के लिए ई गवर्नेंस महत्वपूर्ण है, जब देश स्वतंत्रता की 75वीं वर्षगांठ मना रहा है। ई गवर्नेंस पर प्रशासनिक सुधार एवं कार्मिक शिकायत विभाग डीएआरपीजी और महाराष्ट्र सरकार द्वारा आयोजित एक राष्ट्रीय सम्मेलन को संबोधित करते हुए केंद्रीय मंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भारत 2022 के दृष्टिकोण को प्राप्त करने के लिए डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन आवश्यक है। Artificial intelligence, AI, deep learning, blockchain, data analysis आदि से संबंधित थीम पर आयोजित 8 फरवरी 2020 को सम्मेलन में डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा कि ई एन ए एम किसानों के लिए ई हॉस्पिटल, हेल्थ केयर के लिए आयुष्मान सहित जी ई एम व्यापार के लिए ओ एस आई ऑनलाइन सेवाओं के लिए इसे आगे भी होना चाहिए। डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने विभिन्न विषयों पर आधारित हाल ही में आयोजित किए गए सम्मेलनों की एक श्रृंखला का उल्लेख भी किया, जिसमें कनेक्टिविटी में सुधार के लिए समर्पित शिलोंग सम्मेलन और शिलोंग घोषणा, जम्मू सुशासन सम्मेलन के साथ जम्मू संकल्प, नवनिर्मित जम्मू और कश्मीर लद्दाख केंद्र शासित प्रदेशों में सुशासन प्रथाओं के साथ काम करने के लिए और नागपुर सम्मेलन शामिल है।
मुंबई के नौसैनिक स्कूल की छात्रा, मुंबई के नौसैनिक स्कूल एनसीएस के सातवीं कक्षा की छात्रा काम्या कार्तिकेयन दक्षिण अमेरिका की सबसे ऊंची पर्वत चोटी एकोनकागुआ को फतह करने वाली दुनिया की सबसे कम उम्र की लड़की बन गई है। काम्या ने छह हज़ार नौ सौ बासठ मीटर ऊंची इस पर्वत चोटी को फतह कर वहां एक फरवरी 2020 को तिरंगा फहराया। वर्षों से शारीरिक और मानसिक रूप से तैयारी करने तथा साहसिक खेलों में नियमित भागीदारी के साथ मजबूत चरित्र ने काम्या को इस दुर्लभ उपलब्धि को प्राप्त करने के लिए कई प्रशासनिक बाधाओं और दुर्गम चढ़ाई की मुश्किलों को पार करने में मदद की है। नई दिल्ली में संयुक्त राष्ट्र विश्व दलहन दिवस समारोह, World Pulses Day, benefit of pulses pulse. संयुक्त राष्ट्र विश्व दलहन दिवस समारोह का 10 फरवरी 2020 को नई दिल्ली में उद्घाटन करते हुए केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा कि देश में दलहनों का उत्पादन बढ़ाने में सरकार की पहलों से सकारात्मक परिणाम प्राप्त हुए हैं और सरकार इसके उत्पादन के लिए किसानों को लाभकारी कीमत प्रदान करने के लिए प्रतिबद्ध है। फसल वर्ष 2018-19 में भारत ने 22 मिलियन टन दलहन का उत्पादन किया और अगले वर्ष के लिए 26.30 मिलियन टन का लक्ष्य रखा गया है। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री ने कहा कि उपज का उचित मूल्य सुनिश्चित करने के लिए सरकार ने स्वामीनाथन समिति की सिफारिशों के आधार पर एमएसपी को डेढ़ गुना बढ़ा दिया है। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2019 से प्रत्येक वर्ष के 10 फरवरी को संयुक्त राष्ट्र विश्व दलहन दिवस के रूप में नामित किया है। ग्लोबल पल्स कन्फेडरेशन जीपीसी के सहयोग से नेफेड द्वारा इसका वर्ष कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। इस अवसर पर श्री तोमर ने नेफेड दलहनों तथा नेफेड जैविक दलहनों का फैमिली पैक लॉन्च किया। नेफेड की 2 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को स्थापना के समय से लेकर वर्तमान तक संपूर्ण विवरण सहित एक नेफेड कॉफी टेबल बुक, एक एफएओ प्रकाशन, दालों की वैश्विक अर्थव्यवस्था को भी लॉन्च किया गया है। National Agriculture Cooperative Federation of India Limited NAFED न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी और पीएम आशा के तहत दलहन और तिलहन, कोपरा और कपास की खरीद के लिए भारत सरकार की केंद्रीय नोडल एजेंसी है। फ्रांस में उन्नीस में स्थापित ग्लोबल पल्स कन्फेडरेशन जीपीसी का मुख्यालय 2009 से दुबई में है। यह दालों के उत्पादन, उपभोग, जागरूकता और व्यापार को बढ़ावा देने के लिए एक गैर लाभकारी संगठन है, जो दाल का उत्पादन, उपभोग बढ़ाने, आपूर्ति संबंधी हर घटक जैसे उत्पादकों, व्यापारियों, सरकारी निकायों, व्यापार संवर्धन संस्थाओं, प्रोसेसर और उपभोक्ताओं का प्रतिनिधित्व करता है। यह पचास से अधिक देशों में दालों के व्यापार में लगे 26 राष्ट्रीय संघों और हजारों कॉरपोरेट्स का परिसंघ है।
भारत में कोयला खानों की स्टार रेटिंग के लिए वेब पोर्टल शुरू। एक औजार के रूप में प्रौद्योगिकी के इस्तेमाल से हरित, सुरक्षित और टिकाऊ खनन परंपराओं को बढ़ावा देने के लिए कोयला मंत्रालय ने कोयला खानों की स्टार रेटिंग के लिए एक वेब पोर्टल शुरू किया है। केंद्रीय कोयला और खान मंत्री श्री प्रहलाद जोशी ने 10 फरवरी 2020 को नई दिल्ली में इस पोर्टल को शुरू किया, जो भारत में सभी संचालित कोयला खानों को स्व रेटिंग कोल नियंत्रक संगठन सीसीओ द्वारा उनके सत्यापन, अगले मूल्यांकन और अंत में स्टार रेटिंग के आवंटन में सक्षम बनाता है। इस वो वेब पोर्टल पर एक सुव्यवस्थित तंत्र के माध्यम से प्राप्त की गई स्टार रेटिंग के आधार पर देश के उच्चतम स्कोरिंग वाले खानों को एक सार्वजनिक समारोह में सम्मानित किया जाएगा। सभी खानों के को सीसीओ द्वारा उनकी स्टार रेटिंग और विशेष रिपोर्टिंग वर्ष का उल्लेख करते हुए एक आधिकारिक प्रमाण पत्र दिया जाएगा। ऐसे खान जिनका स्कोर 91 से 100 प्रतिशत तक होगा, उन्हें फाइव स्टार मिलेगा। 81 टू 90 प्रतिशत वाले को चार स्टार, इकहत्तर से अस्सी प्रतिशत वालों को तीन स्टार, इकसठ से सत्तर प्रतिशत वालों को दो स्टार, इकतालीस से साठ प्रतिशत वालों को एक स्टार और जीरो से चालीस प्रतिशत तक स्कोर वाले खानों को पोर्टल पर कोई स्टार नहीं मिलेगा, जो भारतीय कोयला खानों के लिए स्टार रेटिंग में निर्धारित प्रक्रियाओं के अनुसार है। कोयला मंत्रालय ने पिछले वर्ष भारत में कोयला खानों के लिए एक स्टार रेटिंग नीति तैयार की थी। यह नीति खुली खदानों के मूल्यांकन के लिए पचास मानक तथा भूमिगत खानों के लिए सैंतालीस मानक निर्धारित किए गए थे। इस नीति में खनन संचालन संबंधी मानकों, पर्यावरण संबंधी मानकों, प्रौद्योगिकियों का अंगीकरण, सर्वश्रेष्ठ खनन प्रथाओं, आर्थिक निष्पादन, पुनर्वास और पुनर्वास संबंधी मानकों, कामगार संबंधी अनुपालन और सुरक्षा तथा संरक्षा संबंधी मानकों जैसे सात व्यापक मॉड्यूलों के तहत स्टार रेटिंग मानदंड पर जोर दिया गया है। पीएम-किसान के लाभार्थियों के लिए किसान क्रेडिट कार्ड केसीसी, Kisan credit card, all you need to know. रियायती संस्थागत ऋणों तक सभी की पहुंच सुनिश्चित करने के लिए भारत सरकार ने पीएम-किसान के सभी लाभार्थियों के लिए मिशन मोड में किसान क्रेडिट कार्ड केसीसी परिपूर्णता अभियान शुरू किया है। ऐसे में इस तरह के सभी किसानों को समय पर पुनर्भुगतान करने में अधिकतम चार प्रतिशत की ब्याज दर पर फसलों एवं पशु मत्स्य पालन के लिए अल्पकालिक ऋण प्राप्त करने में मदद मिलेगी। यह अभियान 10 फरवरी 2020 से शुरू हो गया है और इसे 15 दिनों तक चलाया जाएगा। इस संबंध में विस्तृत निर्देश सभी राज्यों, केंद्रशासित प्रदेशों की सरकारों, सभी बैंकों के प्रबंध निदेशकों और नाबार्ड के चेयरमैनों को जारी कर दिए गए हैं, जिनमें केसीसी के तहत पीएम-किसान के लाभार्थियों को कवर करने के लिए अपनाई जाने वाली प्रक्रिया का विस्तृत विवरण दिया गया है। केसीसी के साथ साथ ब्याज में रियायत का लाभ अब पशुपालन और मत्स्य पालन किसानों के लिए भी सुनिश्चित किया गया है।
महिंद्रा एंड महिंद्रा और फोर्ड मोटर। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सीसीआईए ने महिंद्रा एंड महिंद्रा और फोर्ड मोटर के बीच एक संयुक्त उद्यम बनाने एवं फोर्ड इंडिया का ऑटोमोटिव व्यवसाय संयुक्त उद्यम को हस्तांतरित करने को मंजूरी दे दी है। प्रस्तावित संयोजन में Mahindra and Mahindra limited M and M और फोर्ड कंपनी एफएमसी के बीच आडोर ऑटोमेटिक प्राइवेट लिमिटेड के नाम से एक संयुक्त उद्यम बनाने तथा Ford India private limited FIPL का ऑटोमोटिव व्यवसाय सानंद स्थिति पावर ट्रेन व्यवसाय के अतिरिक्त संयुक्त उद्यम को हस्तांतरित करने की परिकल्पना की गई है। महिंद्रा एंड महिंद्रा के शेयरों की सार्वजनिक trading national stock exchange NSE और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई पर होती है। महिंद्रा ग्रुप का व्यवसाय विभिन्न सेक्टरों में फैला हुआ है, जिनमें ऑटोमोटिव, मोटर वाहन, कृषि उपकरण एवं सेवाएँ, छोटी रेंज वाले विद्युत उत्पादन उपकरण, वित्तीय सेवाएँ, सूचना प्रौद्योगिकी आईटी, लॉजिस्टिक, वैकल्पिक ऊर्जा, एरोस्पेस, इस्पात प्रसंस्करण, ट्रेडिंग, इंश्योरेंस, ब्रोकिंग, अचल संपत्ति, रियल एस्टेट एवं संरचना और आतिथ्य जैसे सेक्टर शामिल है। फोर्ड मोटर कंपनी अमेरिका की एक ऑटोमोबाइल कंपनी है। इस कंपनी का परिचालन अमेरिका, कनाडा, मैक्सिको, चीन, ब्रिटेन, जर्मनी, तुर्की, ब्राजील, अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अफ्रीका जैसे देशों में फैला हुआ है। फोर्ड इंडिया प्राइवेट लिमिटेड दरअसल फोर्ड मोटर कंपनी की अप्रत्यक्ष पूर्ण स्वामित्व वाली सहयोगी कंपनी है। रियर एडमिरल पुरवीर दास व रियर एडमिरल संजय वात्स्यायन। ये आपके सामने रियर एडमिरल पुरवीर दास नौसेना मेडल ने 10 फरवरी 2020 को मुख्यालय गुजरात, दमन एवं दीव नौसेना क्षेत्र में आयोजित औपचारिक परेड में रियर एडमिरल संजय रॉय विशिष्ट सेवा मेडल से चौथे फ्लैग ऑफिसर कमांडिंग के रूप में कार्यभार संभाल लिया है। रियर एडमिरल पुरवीर दास एनडीए के पूर्व छात्र हैं। अपने 30 वर्ष के करियर में उन्होंने अनेक विशेषज्ञ स्टाफ और परिचालन पदों पर कार्य किया है। उन्होंने भारतीय नौसेना के जहाज़ों कोझिकोड, कोरा, शिवालिक और विमान वाहक पोत विक्रमादित्य की कमान भी संभाली है। Rear admiral Suraj Beri AVSM NM VSM ने 10 फरवरी 2020 को विशाखापट्टनम में एक भव्य समारोह में rear admiral Sanjay Vatsayan ANM NM को पूर्वी फ्लीट की कमान सौंपी। पूर्वी फ्लीट में भारतीय नौसेना के अग्रणी युद्धपोत शामिल हैं, जिन्हें देश के समुद्री हितों की रक्षा के लिए भारत प्रशांत क्षेत्र में तैनात किया गया है। रियर एडमिरल संजय वात्स्यायन प्रतिष्ठित राष्ट्रीय रक्षा अकादमी खड़कवासला रक्षा सेवा स्टाफ कॉलेज वेलिंगटन नौसेना युद्ध कॉलेज मुंबई और राष्ट्रीय रक्षा कॉलेज नई दिल्ली के पूर्व छात्र है। एडमिरल वात्स्यायन एक गनरी और मिसाइल सिस्टम विशेषज्ञ हैं। उसके पास उनके पास समुद्र और समुद्र तट के बारे में व्यापक अनुभव है। उन्होंने विभूति और नासाक नामक मिसाइल जहाज़ों निर्देशित मिसाइल कॉर्वेट कुथार की कमान भी संभाली है और स्वदेश निर्मित अत्याधुनिक स्टील्थ फ्रिगेट सह्याद्री के कमीशनिंग ऑफिसर भी रहे हैं।
नौसेना में नए फ्लैग ऑफिसर सी ट्रेनिंग ने कार्यभार संभाला। Rear admiral Rajesh Pendharkar AVSM VSM ने 11 फरवरी 2020 को flag officer sea training FOST के रूप में पदभार ग्रहण किया है। वे राष्ट्रीय रक्षा अकादमी के पूर्व छात्र और जनवरी उन्नीस सौ सत्तासी में भारतीय नौसेना में नियुक्त हुए थे। अधिकारी रक्षा सेवा स्टाफ कॉलेज वेलिंगटन, नौसेना युद्ध कॉलेज करंजा और नौसेना कमान college Newport Rhode Island USA से स्नातक है। उन्होंने रक्षा और सामरिक अध्ययन में स्नातकोत्तर डिग्री भी प्राप्त की है। Flag officer anti submarine warfare ASW विशेषज्ञ हैं। उन्होंने अपने विशिष्ट नौसैनिक करियर के दौरान दक्षिण कोरिया के मसान में offshore patrol vessel INS Samudra के commissioning crew, Maharashtra naval area flag officer commanding में फ्लैग लेफ्टिनेंट के रूप में अनेक चुनौतीपूर्ण पदों की जिम्मेदारी निभाई है। उन्होंने राष्ट्रीय रक्षा अकादमी के में प्रशिक्षक, भारतीय नौसेना के जहाज़ों दूनागिरी और गंगा के एएसडब्ल्यू अधिकारी और हथियार विश्लेषण इकाई में विश्लेषण अधिकारी के रूप में भी काम किया है। नौसेना में उनके अन्य कार्यकालों में मिसाइल कॉर्वेट आईएनएस किरपान और मिसाइल विध्वंसक आईएनएस मैसूर के कार्यकारी अधिकारी, मिसाइल कॉर्वेट आईएनएस कोरा, स्थित फ्रिगेट आईएनएस शिवालिक और विमान वाहक पोत आईएनएस विराट के कमांडिंग ऑफिसर के पद भी शामिल है। राष्ट्रीय वित्तीय प्रबंधन संस्थान फरीदाबाद। भारत सरकार ने वित्तीय प्रबंधन संस्थान एनआईएएफएम फरीदाबाद का नाम बदलकर अरुण जेटली राष्ट्रीय वित्तीय प्रबंधन संस्थान एजेएनआईएफएम रखने का निर्णय लिया है। संघ लोक सेवा आयोग UPSC द्वारा सिविल सेवा परीक्षा के माध्यम से भर्ती किए गए विभिन्न वित्त एवं लेखा सेवाओं के अधिकारियों के साथ साथ भारतीय व्यय लेखा सेवा के अधिकारियों को प्रशिक्षित करने के शासनादेश के साथ भारत सरकार के वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग के तहत एक पंजीकृत संस्था के रूप में वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में एनआईएफएम फरीदाबाद की स्थापना की गई थी। केंद्रीय वित्त मंत्री एनआईएफएम समिति के अध्यक्ष हैं। पिछले समय में यह संस्थान सार्वजनिक नीति, वित्तीय प्रबंधन, सार्वजनिक खरीद और अन्य प्रशासन के मुद्दों पर क्षेत्र में व्यावसायिक दक्षता और परंपरा के उच्चतम मापदंड को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार की प्रशिक्षण संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए एक प्रमुख संसाधन केंद्र बन गया है। एनआईएफएम राज्य सरकारों, रक्षा प्रतिष्ठानों, बैंकों, अन्य वित्तीय संस्थानों और सार्वजनिक उपक्रमों को भी सुविधा प्रदान करता है। यह प्रशिक्षण से आगे बढ़कर प्रबंधन शिक्षा के क्षेत्र में भी पहुंच गया है तथा वित्तीय प्रबंधन के विभिन्न क्षेत्रों में प्रबंधन में स्नातकोत्तर डिप्लोमा के लिए AICTE द्वारा अनुमोदित विशेषज्ञ पाठ्यक्रमों को भी संचालित करता है। पूर्व केंद्रीय वित्त मंत्री और पद्म विभूषण से सम्मानित स्वर्गीय श्री अरुण जेटली ने 26 मई 2014 से 30 मई 2019 की अवधि के दौरान केंद्रीय वित्त और कारपोरेट कार्य मंत्री के रूप में अपने शानदार कार्यकाल के दौरान एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। उन्होंने ऐतिहासिक गुड्स एवं सर्विसेज टैक्स की शुरुआत के बारे में विचार किया, जिसने देश को एक कर प्रणाली के तहत ला दिया। उनके नेतृत्व में रेल बजट का आम बजट के साथ विलय कर दिया गया था। उन्होंने ही इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड की शुरुआत की, की भी सुनिश्चित की। स्वर्गीय श्री अरुण जेटली के दृष्टिकोण और योगदान के बल पर भविष्य में इस संस्थान को के सपने और आकांक्षाओं के बीच तालमेल कायम करते हुए सरकार ने वित्तीय प्रबंधन संस्थान NIFM का नाम बदलकर अरुण जेटली राष्ट्रीय वित्तीय प्रबंधन संस्थान national institute of financial management के रूप में रखने का निर्णय लिया है। नई दिल्ली के इंडिया गेट लॉन में हुनर हाट का आयोजन अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय द्वारा नई दिल्ली के राजपथ पर इंडिया लॉन में तेरह फरवरी से हुनर हाट का आयोजन किया जा रहा है, जो हुनर हाट तेईस फरवरी 2020 तक चलेगा। इस वर्ष का विषय है कौशल को काम। श्री नकवी ने कहा कि अभी तक हुनर हाट का आयोजन दिल्ली, मुंबई, प्रयागराज, लखनऊ, जयपुर, अहमदाबाद, हैदराबाद, पुदुचेरी तथा इंदौर जैसे संस्थानों पर आयोजित किए गए हैं। अगला हुनर हाट रांची में उनतीस फरवरी से आठ मार्च तक और चंडीगढ़ में तेरह से बाईस मार्च 2020 तक आयोजित किया जाएगा। ASHISH THE EDUCATION FOUNDATION में आपका बहुत बहुत धन्यवाद है। इसी तरह के और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। वीडियो देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद।